navratri के 9 दिनों में से किसी भी दिन बस कर लेना 3 लौंग का प्राचीन काल के समय का महा उपाय तुरंत ही जीवन के हर कष्टों और संकटों से मिल जाएगी। आपको मुक्ति माता रानी के आशीर्वाद से एक ही दिन के उपाय से खुशियों से भर जाएगा आपका घर, आपकी हर मनोकामना होगी पूरी बन जाओगे। इस साल आप करोड़पति वर्षों में मिलता है ऐसा सुनहरा अद्भुत मौका। दोस्तों, 9 अप्रैल 2024 से chaitranavratri का पावन पर्व शुरू हो चुका है और इसका जो समापन होगा वह 17 अप्रैल को होगा। वेद पुराण में वर्णित है कि जब भी navratri 9 दिनों की होती है तो यह भक्तजनों के लिए बहुत ही शुभ होती है। इस दौरान माता रानी जी बहुत ही ज्यादा प्रसन्न मुद्रा में होती हैं और अपने दोनों हाथों से अपने भक्तों पर कृपा बरसाती है। दोस्तों, 9 अप्रैल से जो navratri शुरू हो चुकी है, यह chaitranavratri के बारे में हमारे वेद पुराण में बताया गया है कि इस navratri में माता रानी जी के 9 के 9 रूपों की पूजा की जाती है। इस दौरान माता रानी धरती पर अवतरित होती हैं और अपने हर भक्तों की मनोकामना को पूरा कर देती है। शास्त्रों के अनुसार chaitranavratri के दौरान आप कोई भी पूजा साधना क्रिया व्रत करेंगे उसका आपको पलट करके करोड़ों गुना लाभ जरूर मिलेगा। दोस्तों, एक साल में 4 navratri पड़ती है जिसमें 2 गुप्त navratri होती है। इस बार जो navratri है वह chaitranavratri है और आने वाले समय में शारदीय navratri पड़ेगी। लेकिन इन सब में सबसे ज्यादा फलदायी navratri अगर किसी को माना जाता है वह chaitranavratri को माना जाता है। वेद पुराण में बताया गया है कि इस दौरान जो भी व्यक्ति पूरे 9 दिन का व्रत रखता है, अपने घर पर कलश की स्थापना करता है, माता रानी जी उस व्यक्ति को अपना आशीर्वाद जरूर देती है और उस व्यक्ति की कोई भी मनोकामना हो उसको 9 दिन के भीतर ही पूरा कर देती है। आप किसी भी वेद पुराण को उठाकर देख लें तो आपको यही बात पता चलेगी कि chaitranavratri के दौरान अगर आप 9 दिन माता रानी जी की विधि विधान से पूजा पाठ करेंगे तो आपको अपने जीवन की समस्त प्रकार की परेशानियों से अवश्य ही मुक्ति मिल जाएगी। दोस्तों, लेकिन अगर आप chaitranavratri के दौरान पूरे दिन का व्रत नहीं रख सकते हैं, कलश की स्थापना नहीं कर सकते हैं, विधि विधान से पूजा पाठ नहीं कर सकते हैं, लेकिन तब भी अगर आप चाहते हैं कि आपको माता रानी जी का आशीर्वाद मिल जाए और आपको अपने जीवन की समस्त प्रकार की परेशानियों से मुक्ति मिल जाए, तो सिर्फ आप navratri के 9 दिनों में से किसी भी दिन तंत्र शास्त्र के अनुसार 3 लौंग का प्राचीन काल के समय का महा उपाय कर लीजिएगा। और यकीन मानिए दोस्तों, इस उपाय को करने के बाद माता रानी जी के आशीर्वाद से न केवल आपको अपनी जीवन की समस्त प्रकार की परेशानी, कष्ट और दिक्कतों से तुरंत के तुरंत मुक्ति मिल जाएगी, बल्कि लौंग के उपाय को आप सही तरीके से navratri के दौरान करते हैं तो आपकी कैसी भी मनोकामना हो मान लीजिए आप लंबे समय से नौकरी की तैयारी कर रहे थे, आपकी नौकरी लग जाएगी, आपका बंद पड़ा व्यापार चल पड़ेगा, आपके जीवन में धन आना शुरू हो जाएगा, आपके जीवन में जो धन आएगा उसमें वृद्धि होगी, आपके घर की बरकत होगी, आपके घर की उन्नति होगी। अगर आप संतान प्राप्ति के लिए बहुत परेशान थे तो आपको एक विद्वान संतान प्राप्ति होगी। अगर आपकी शादी होने में कोई अड़चन आ रही, परेशानी आ रही है, वह सारी समस्याएं अपने आप हट जाएंगी और इस उपाय को करने के बाद आपकी शादी इस साल जरूर हो जाएगी। और यह एक ऐसा उपाय है दोस्तों जिसके बारे में तंत्र शास्त्र में साफ-साफ लिखा हुआ है, जिसको अगर आप navratri के दौरान करेंगे तो आपकी ही नहीं आपके पूरे परिवार के जीवन में एक चमत्कारी और सकारात्मक बदलाव आएगा। अब आप सोच रहे होंगे कि लौंग का उपाय करके आपको माता रानी जी का आशीर्वाद कैसे मिल सकता है। देखिए दोस्तों, माता रानी जी को लौंग अत्यंत प्रिय है। वेद पुराण में तो यहां तक लिखा हुआ है कि navratri के दौरान आप माता रानी जी को लौंग अर्पित नहीं करते हैं तो आपकी पूजा संपन्न नहीं मानी जाएगी। तंत्र विद्या हो गई, तांत्रिक हो गए, पंडित हो गए, ये सब अपनी पूजा में, साधना में लौंग का अवश्य ही प्रयोग करते हैं। क्योंकि दोस्तों, अगर किसी तंत्र विद्या में, पूजा में, साधना में लौंग का प्रयोग किया जाए, वह पूजा तुरंत सिद्ध हो जाती है। उसी प्रकार से माता रानी जी के सामने अगर आप अपनी कोई मनोकामना पूर्ति की पूजा करने जा रहे हैं और उसमें लौंग का प्रयोग करते हैं तो अवश्य ही आपकी मनोकामना पूरी हो जाएगी। और अगर आप तंत्र शास्त्र के अनुसार navratri के 9 दिनों में से किसी भी दिन सिर्फ 3 लौंग का उपाय सही मुहूर्त पर विधि विधान से कर लेते हैं तो यकीन मानिए दोस्तों, इस उपाय को करने के बाद न केवल इस navratri के बाद आपको अपने जीवन की समस्त प्रकार की परेशानियों से मुक्ति मिल जाएगी, बल्कि माता रानी जी के आशीर्वाद से आपके जीवन में एक चमत्कारी और सकारात्मक बदलाव आएगा। आपकी कोई भी मनोकामना होगी इस navratri के बाद जरूर पूरी हो जाएगी, क्योंकि इस उपाय के बारे में तंत्र शास्त्र में लिखा हुआ है जो चैत्र navratri के दौरान करके कई लोग अपनी मनोकामना पूरी करवा चुके हैं। और आपके पास भी बहुत ही सुनहरा मौका है इस navratri पर इस उपाय को करने का। इसीलिए इस वीडियो को लास्ट तक, अंत तक बिना भगाए देखिएगा। और अगर आप चाहते हैं कि माता रानी जी का आशीर्वाद हमेशा आप पर बना रहे, माता रानी जी के आशीर्वाद से आपको अपने जीवन की समस्त प्रकार की परेशानियों से मुक्ति मिल जाए और आप इस साल करोड़पति बन जाएं, तो दोस्तों पूरी सच्ची श्रद्धा और पूरे विश्वास के साथ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए जय माता दी, जय माता रानी जी की। और कमेंट बॉक्स में अपनी राशि भी डाल दीजिएगा। आपकी राशि के अनुसार कोई भी ऐसा उपाय होगा जो चैत्र navratri के दौरान करके आप लाभ पा सकते हैं, वह आकर हम आपके कमेंट के रिप्लाई में बता देंगे। लेकिन आपसे निवेदन था, वीडियो लाइक करना मत भूलिए।
सबसे पहला उपाय है मनोकामना पूर्ति का महा उपाय। आपकी कोई भी मनोकामना है, अगर आप चाहते हैं कि एक ही दिन के उपाय से आपकी मनोकामना पूरी हो जाए तो सिर्फ एक छोटा सा उपाय आपको navratri के किसी भी दिन कर लेना है। सिर्फ यह कीजिएगा कि navratri के किसी भी दिन सुबह से लेकर शाम के वक्त अच्छी तरीके से आपको नहा लेना है। आपको 9 लौंग लेनी है। लौंग बिल्कुल भी टूटी फूटी नहीं होनी चाहिए। आपको मौली धागा लेना है। मौली धागा लाल रंग का होना चाहिए। आपको मौली धागे में लौंग को रखकर माला बना लेना है। माता रानी जी की चौकी लगाई गई है तो बहुत अच्छी बात है। चौकी नहीं लगाई गई है तो आपके घर का जो भी पूजा घर है, जहां भी माता रानी जी की कला चित्र है, माता रानी जी की प्रतिमा रखी हुई है, वहां पर भी आप यह उपाय कर सकते हैं। आप इस बात का ध्यान रखिएगा, इस लौंग की माला का प्रयोग आपको navratri के नवे दिन करना है। अब यह लौंग की माला को बनाकर आपको घर के पूजा घर पर रख देना है। navratri का जो भी नौवां दिन हो, उस दिन सुबह से लेकर शाम के बीच में अच्छी तरीके से आपको नहा लेना है और लाल कपड़े पहनना है। माता रानी जी को लाल रंग बहुत प्रिय है। आपको पूजा घर पर जाना है जहां पर आपने लौंग की माला को रखा है। आपको 9 बार दुर्गा चालीसा का पाठ करना है। दुर्गा चालीसा अगर आपको आती है तो आप अपने मन में दुर्गा चालीसा का पाठ कर सकते हैं, और अगर आपको दुर्गा चालीसा का पाठ नहीं आता है तो दुर्गा चालीसा की पुस्तक किसी भी पूजा घर पर आपको मिल जाएगी, वहां से खरीद लाना है। आपको लौंग की माला को पकड़कर आपको 9 बार दुर्गा चालीसा का पाठ करना है। उसके बाद आपको अपनी मनोकामना बोलनी है। अगर आप पुरुष हैं तो इस लौंग की माला को घर के पूजा घर पर रख दीजिए। अगर आप महिला हैं तो इस लौंग की माला को माता रानी जी को पहना दीजिए। सिर्फ इतना उपाय अगर आपने इस navratri के दौरान कर लिया, आपकी कोई भी मनोकामना होगी वह इस navratri के बाद इस साल जरूर पूरी हो जाएगी। यह एक ऐसा उपाय है जो chaitranavratri के दौरान किया जाए तो कभी भी खाली नहीं जाता है। अगला उपाय है धन प्राप्ति का महा उपाय। दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि इस navratri के बाद आपके जीवन में धन आना शुरू हो जाए, आपके जीवन में धन आने के रास्ते खुल जाए, आपके जीवन में जो धन आए उसमें वृद्धि हो, आपको अपने जीवन की आर्थिक कष्टों से आपको मुक्ति मिल जाए, तो navratri के 9 दिनों में से किसी भी दिन सूर्यास्त के बाद अच्छी तरीके से आपको नहा लेना है। आपके घर का जो भी पूजा घर है या माता रानी जी के लिए आपने जो चौकी लगाया वहां पर आपको जाना है। आपको एक लाल कपड़ा लेना है और उसमें एक मुट्ठी लौंग डाल देना है और इस कपड़े की पोटली बनाकर अपने हाथ में पकड़ लेना है। इस पोटली को पकड़ने के बाद आपको दुर्गा चालीसा का पाठ 9 बार करना है। इस पोटली को आपको चुपचाप ले जाना है और अपनी अलमारी में, तिजोरी में, दक्षिण दिशा में रख देना है। देखिए दोस्तों, chaitranavratri के दौरान अगर आपने यह उपाय कर लिया तो यह पोटली अभिमंत्रित हो जाएगी, जो आपके जीवन में धन खींचने का काम करेगी। जो यह आपके जीवन में धन आना बंद हो गया है या आपके ऊपर कोई ऐसा दोष है जिसकी वजह से आपके जीवन धन आता नहीं है, इस प्रकार की परेशानियों से आपको मुक्ति मिल जाएगी। और इस उपाय को करने के बाद माता रानी जी के आशीर्वाद से आपकी अलमारी, आपकी तिजोरी हमेशा नोटों की गड्डियों से भरी रहेगी। आपको अपने जीवन के आर्थिक कष्टों से मुक्ति मिल जाएगी। तो इस उपाय को करना मत भूलिए। और अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है, वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगला उपाय है बीमारी से मुक्ति पाने का महा उपाय। अगर आप बहुत बीमार पड़े हुए हैं दोस्तों और आपकी बीमारी ठीक नहीं हो रही है, या आपके घर में कोई भी व्यक्ति है जो लंबे समय से बीमार चल रहा है और अगर आप अपनी बीमारी से मुक्ति पाना चाहते हैं तो navratri के अगर 9 दिन आप माता रानी जी के मंदिर जाते हैं और हर दिन माता रानी जी के सामने एक घी का दीपक जलाने के बाद उसमें 2 लौंग डाल देते हैं और अपनी बीमारी से मुक्ति पाने की मनोकामना माता रानी जी के सामने बोलते हैं, तो इस उपाय को करने के बाद जरूर ही आपको आपकी बीमारी से मुक्ति मिल जाएगी। और अगर आप पूरे 9 दिन यह उपाय नहीं कर सकते हैं तो navratri के 9वें दिन आपको व्रत रखना होगा। व्रत रखने के बाद माता रानी जी के मंदिर जाइए। सुबह के वक्त आपको एक घी का दीपक जलाना है, 9 बार दुर्गा चालीसा का पाठ करना है, उसके बाद 2 लौंग को जलते दीपक में डाल देना है। इतना उपाय करने के बाद यकीन मानिए आपकी बीमारी से आपको जरूर मुक्ति मिल जाएगी। यह एक ऐसा उपाय है जो chaitranavratri के दौरान किया जाए तो कभी खाली नहीं जाता है। अगला उपाय है घर की बरकत का महा उपाय। दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि माता रानी जी का आशीर्वाद हमेशा आपके घर पर बना रहे, माता रानी जी की कृपा से आपके घर की बरकत हो, आपके घर की उन्नति हो, तो navratri के 9 के 9 दिन घर के मुख्य द्वार से लेकर घर के हर कोने में एक घी का दीपक जला दीजिएगा और हर घी के दीपक में एक लौंग अवश्य ही डाल दीजिएगा। इतना उपाय करने भर से आपके घर की हर नकारात्मक शक्तियों का नाश हो जाएगा और आपके घर पर सकारात्मक ऊर्जा का वास हो जाएगा। जिस घर में भी सकारात्मक ऊर्जा का वास होता है उस घर की बरकत होती है, उस घर की उन्नति होती है।